स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी ट्वेंटी सेकेंड वीडियो Vocab की स्टार्ट करते हैं और इससे पहले वाली जो ट्वेंटी वन वीडियोस जो हैं वो एक प्लेलिस्ट बनाकर मैंने अलग से वहां पर अपलोड कर रखी हैं। वोकेबलरी के नाम से ही प्लेलिस्ट बनी हुई है और हम अपनी वोकेबलरी कैसे याद कर रहे हैं, हर रोज हर रोज जो है वो पांच वर्ड्स हम कैसे याद कर रहे हैं, विद की के साथ या कहीं विद Trick के साथ हम याद कर रहे हैं, ताकि ये वोकेबलरी या फिर ये शब्द जो है हमें याद रहने में आसानी हो। ओके, बिना टाइम गवाए आज का जो हम पहला वर्ड है वो कर लेते हैं। पहला जो वर्ड है वो है आर्डेंट। आर्डेंट, क्लियर। आर्डेंट का मतलब होता है उत्साही, उत्साही या प्रबल। क्लियर। आर्डेंट, आर्डेंट का मतलब होता है उत्साही या प्रबल। और इस वर्ड को हम याद करेंगे इसी की प्रोनाउंसिएशन से। इसकी प्रोनाउंसिएशन जैसे आर्डेंट है तो हम इसको याद करेंगे ऑर्डर। ऑर्डर जो होते हैं ना, जो एक दुकानदार को ऑर्डर मिलते हैं कि इतना सामान हमें पहुंचा दो, ऑर्डर आंट, आंट जो होती है वो आंटी, ऐसे गली मोहल्ले में जो आंटी है आपके ऐसे ऐसे करेंगे, ठीक है, ऑर्डर आंट। ये की रहेगी हमें याद करने की इस वर्ड को। कैसे, जरा एग्जांपल के थ्रू समझिए कि एक आंटी है और वो आंटी जो है वो कोई काम करती है, ठीक है, तो उसको काफी टाइम से ऑर्डर नहीं मिल रहे हैं, लेकिन ऑर्डर एकदम से उसको बहुत सारे मिल गए। तो ऑर्डर आंट को मिलते ही, अरे यार ये, अरे क्या हो रहा है, ऑर्डर आंट को मिलते ही मिलते ही वो उत्साही उत्साही हो गई या उत्साह उत्साहित हो गई। क्लियर यहाँ पे। तो ऑर्डर आंट यहां पर की भी आ गई और उत्साही या उत्साह यहां पर क्या आ गया, इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ पहला वर्ड के बाद। अब सेकंड वर्ड जो है, देखो जी ए ओ एल, इसको जो है वो गोल मत पढ़ देना, काफी सारे बच्चे इसको गोल पढ़ने की कोशिश करेंगे, इस ओ को पहले लाएंगे, ऐसा नहीं है। इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो जेल ही है, जेल है इसकी प्रोनाउंसिएशन, ठीक है। और इसको हम याद करेंगे, जेल से ही याद करने वाले हैं हम इसको। क्लियर। जेल, इसका मीनिंग क्या है, कैद करना, ठीक है। जेल से हम याद करेंगे। देखो जेल में क्या होता है, जेल में जेल में कैदियों को कैदियों को कैद करना है, कैदियों को कैद करना है। क्लियर यहाँ पे। तो जेल जो है यहां पर भी आ गया, इसका इसकी की आ गई, और कैद करना यहां पर इसका मीनिंग भी आ गया। ये बड़ा इजी वर्ड है जेल, इंटरेस्टिंग भी है, जी ए ओ एल, ध्यान रखना इसकी स्पेलिंग के लिए। जेल का मतलब होता है कैद करना और हमने इसको याद किया है जेल से, इसकी प्रोनाउंसिएशन भी है, ये सेम है, यही है। ओके, सेकंड वर्ड के बाद जो हमारा थर्ड वर्ड है वो है एक्लेड। एक्लेड, ओके, एकोलेड, ओके, इसका मीनिंग होता है प्रशंसा करना। एकोलेड को हम याद करेंगे अकेले, अकेले एड, एड, अकेले एड, एड जो होती है ना एडवर्टाइजमेंट होती है, अकेले एड, इसको हम इससे याद करने वाले हैं। एकोलेट, एकोलेट का मतलब होता है प्रशंसा करना और हमने इसको याद करना है अकेले एड से। ओके, हम जैसे कि हम अपनी प्रशंसा ही, या मैं जैसे अपने चैनल की बात करूं, मैं खुद ही अपने चैनल की प्रशंसा करता रहता हूं, तो हम अपने, हम अपनी अकेले, हम अपनी अकेले ऐड, अरे यार, अकेले ऐड कर सकते हैं, अकेले ऐड कर सकते हैं, इसलिए, इसलिए लोग हमारी प्रशंसा, प्रशंसा करते हैं, करते हैं। क्लियर यहाँ पे तो प्रशंसा करना, यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया और अकेले ऐड यहाँ पर की भी आ गई। और क्लियर हुआ एकोलेड, एकोलेड का मतलब होता है प्रशंसा करना और हमने इसको याद कैसे किया, अकेले ऐड से। ओके, सेकंड थर्ड वर्ड के बाद जो हमारा फोर्थ वर्ड है वो है rudimentary, rudimentary, clear, rudimentary, rudimentary मत बोलना, आई मत, रूडी मत बोल देना इसको, रूडिमेंट्री। क्लियर, इसका मतलब जो होता है वो शुरुआती आरंभिक होता है और हम इसको याद कैसे करेंगे रूडिमेंट्री को, रोड में, रोड में एंट्री, रोड में एंट्री, इसको हमें ऐसे याद करने वाले हैं, ठीक है। रूडिमेंट्री की कहीं ना कहीं जो प्रोनाउंसिएशन है वो ऐसी है, रोड में एंट्री। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। एग्जाम्पल में कैसे समझेंगे इसको, गाड़ियों, देखो रोड में कौन जाता है, गाड़ी ही तो जाएँगी, गाड़ियों की रोड में, गाड़ियों की रोड में, रोड में, रोड में एंट्री अभी शुरुआती दौर में है, शुरुआती, शुरुआती दौर में या आरंभिक दौर में, शुरुआती दौर में है। क्लियर हुआ यहाँ पे, तो रोड में एंट्री यहाँ पर मीनिंग भी आ गया, ओ की भी आ गई और शुरुआती दौर यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। रूडिमेंट्री, रूडिमेंट्री का मतलब होता है आरंभिक और शु-, शुरुआती, जैसे भी आप चाहें। ओके, जो इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है उसको देख लेते हैं, यह है आर्डुअस, आर्डुअस, ओके, आर्डुअस, हाँ, आर्डुअस का मतलब होता है कठिन कार्य, आर्डुअस का मतलब होता है कठिन कार्य। और इसको हम याद कैसे करेंगे, आ, और दास, और दास, और दास, दास का मतलब क्या होता है, गुलाम या फिर नौकर, ऐसे। आर्डुअस का मतलब होता है कठिन कार्य और हम इसको याद करने वाले हैं और दास। क्लियर, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे आप कोई कार्य कर रहे हो, कार्य बहुत कठिन है, बहुत कठिन, अरे यार कठिन कार्य है, कार्य बहुत कठिन कार्य, दो बार कार्य कार्य लगा दिया, ऐसा समझ लो इसको, कार्य बहुत कठिन है, कार्य बहुत कठिन, ये है कार्य हटा देते, कार्य बहुत कठिन है, इसलिए, अरे इसलिए और दास लेकर आओ, और दास लेकर आओ। आर्जुअस, आर्जुअस का मतलब होता है कठिन कार्य, कठिन, इसका इसको हम कैसे करेंगे, और दास कार्य बहुत कठिन है, यहाँ पर इसकी की भी आ गई और, और आ, क्या कहते हैं, अच्छा अच्छा की नहीं, इसका मीनिंग भी आ गया, और दास यहाँ पर इसके की भी आ गई। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर ये फिफ्थ वर्ड भी खत्म हो जाता है। एक बार जल्दी से इनकी रिवीजन कर लेते हैं। पहला जो वर्ड हमने किया है वो है आर्डेंट। आर्डेंट का मतलब होता है उत्साही, प्रबल, और हमने इसको कैसे किया, आर्डर आंट से। ओके, आर्डर आंट को मिलते ही वो उत्साहित हो गए, ऑर्डर आंट को मिलते हुए उत्साहित हो गई। और फिर जो सेकंड वर्ड हमने किया जेल। जेल का मतलब होता है कैद करना। इसको हमने कैसे किया, जेल से ही याद किया, जेल में कैदियों को कैद किया जाता है, कैद करना होता है। ओके, थर्ड वर्ड जो हमने किया एक्लेड। एक्लेड का मतलब होता है प्रशंसा करना, और अकेले ऐड से हमने इसको याद किया। हम अपनी अकेले ऐड कर सकते हैं, इसलिए लोग क्या करते हैं, हमारी प्रशंसा करते हैं। तो कि भैया चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ये मैंने अपने चैनल का ऐड कर दिया है, ठीक है। ओके, जो फोर्थ वर्ड है वो रूडिमेंट्री। रूडिमेंट्री का मतलब होता है शुरुआती, आरंभिक। रोड में एंट्री, गाड़ियों की, इसको एग्जांपल कैसे समझे, गाड़ियों की रोड में एंट्री अभी शुरुआती दौर में है। ओके, इसके बाद जो वर्ड हमने किया है फिफ्थ आर्जुअस। आर्जुअस का मतलब होता है कठिन कार्य। इसका हमने कैसे किया, और दास। एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको कैसे समझे, कार्य बहुत कठिन है इसलिए और दास लेकर आओ। क्लियर हुआ? तो ये थे, थे आज के पांच वर्ड। उम्मीद करता हूं कि आपको ये पांचों वर्ड समझ में आए होंगे। समझ में आए होंगे तो क्या करना है, लाइक करना है किसको, वीडियो को, शेयर करना है किसको, वीडियो को, और किसको, चैनल को भी। और साथ में क्या करें, चैनल को भैया सब्सक्राइब भी करें, सब्सक्राइब भी करें। क्लियर हुआ? और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, किसका, टेलीग्राम का, और साथ ही साथ फेसबुक का। तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड जो पीडीएफ है वहां मिल जाएगी। Thank you for watching this video.